वैलकम टू अच्छे दिन अमरिता राव एक इंडियन मोडल और बॉलिवूड एक्टर्स जिन्होंने फिलम इंडिसेज में खुद के लिए अपनी एक अलग पैचान बनाई 2002 में अपके ब्रस से बॉलिवूड डेबू करने वाली अमरिता ने कई हिट फिल्में की है जैसे विवा, स्विस, लिजेंडा बगत्चिंग, मैं हूना, मस्ते इत्यादी इसके अलावा अमरिता राव उन एक्टर्स में से एक है जिनने बहुत छोटी उमर में दादा साफ हाल के अवाड से समानित किया गया आज अमरिता राव बॉलिवूड की मोस्ट रेंडिंग सेलेबिटी में से एक है जिनने आने वाले फिलम सत्संग में अजे देवगन के साथ देखा जाएगा इस वीडियो में हम आपको अमरिता राव से जुड़े कुछ एसे रहसे बताएंगे जो सायद आप नहीं जानते हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें मॉडल से अभिनेतरी बनी अमरिता राव का जनम साथ जून 1981 को हुआ था उन्होंने कई हिंदी और तेलगू फिलमों में काम किया अमरिता 15 माई 2016 को अपने प्रेमी अनमोल से साधी करने के बाद सुर्खियों में आई जो कि एक रेडियो जोकी है अमरिता कभी अपने नेजी जीवन को लेकर खुलकल बात नहीं करती इसलिए उनकी साधी के डिकलेशन हर किसी के लिए आजचरिय की बात बने वी है अनमोल अमरिता दोनों साधी से पहले साथ साल तक एक दूसरे को डेट कर रहे थे जब हम अमरिता राव की फिल्मों की बात करते हैं तो उन्होंने शाहिद कभूर के साथ कई विलमे एक कोकणी ब्रामन प्रिवार में पैदा हुई उन्होंने अपनी सकूली सिख्षा कानोसा कानवेंट गर्ड सकूल से की जो एक बहुती सक्त सकूल मना जाता है। उन्होंने अपने एक इंटर्वी में बताया मैं एक सकूल में गई जा मुझे हमेशा आग्याकारी रहना था। इसके अलावा उन्होंने अपनी ग्रेजवेशन के बढ़ाई सोफ्या कॉलेज मंबे से की है। अमरिता राव की प्रिति का नाम की एक छोटी बैन है और दोनोंने साथ में मॉडलिंग की है। वह एक जर्नलिस्ट है और उनके पिता दीपक राव मुंबई में एक बिजनसमैन है। अमरिता हिंदी, कोगनी, अंग्रेजी और मराठी बहुत अच्छे से बोलती है। उन्हें 2011 की सिर्ष 50 डिजारेबल वोमें में एक डिकलेर भी किया जा चुका है। जब वैक केवल 16 साल की थी तो उसे किर्केटर 99 मोंगया पर क्रेस्ट था। अमरिता ने कहा मैं ही नहीं, मेरी सभी फ्रेंस लड़कियां सतिन देंदुलकर को पसंद करती थी, लेकिन मैं नैन मंगया को पसंद करती थी। नमबर 6, 2007 में रणवीर कपूर और अमरिता राओ के वीज़ एक कंड्रोवर्सी भी हुई, क्योंकि एस राज की फिल्मों ने उने एक फिल्म की पेशकस की थी, जहां उने सक्रीन पर रणवीर कपूर को किस करना था, जो उन्होंने कभी ओन सक्रीन नहीं किया था, उसने उ अपनी पढ़ाई पर कॉंसल्टेट करना चाहती है, नमबर 1, अमरिता राओ गुरुदत की पोती है, जो एक फैमस प्रोड्यूसर थे, उनके दादा अमरित और गुरुदत सा तेरे भाई थे, उनके पास एक अच्छी आवाज है, और वा लंबे समय तक इंडियन क्लासिकल सिंगिंग कर चुकी है, नमबर 9, अमरिता ने सलमान खान के साथ एक बार फिलम करने से इंकार कर दिया था, उने प्रेमरतन पायों में सलमान की बेन की बुमिका की पेसकस की गई थी, अलंकि उन्होंने इसे ऐसे विकार कर दिया क्योंकि उन्हें मैंड रोल की पेसकस नहीं की गई थी, अमरिता राव और इसा देवल की फिलम प्यारे मोहन के सेट पर जबरजस लड़ाई हुई थी अमरिता को इसा देवल ने सूटिंग के दुरान थपड तक मार दिया था यह तब वह जब अमरिता ने फिलम के सेट पर इसा को खुलेयाम गाली दी थी नमर इलेवन वर्ल्ड फैमस पेंटर M.F. हुसेन ने अमरिता राव को मादरू दिख्षित की रंग में रगने के ग्यारा साल बात उनका दूसरा म्यूजियम डिकलेर किया और फिलम विवाव में एक्टर्स की भूमिका को समर्पित कई तस्वीरे मनाई नेचल विटी की बात आती है तो आप आइडिया लगा सकते हैं अमरिता राव बोलिवुड की उन एक्टर्स में से एक है जो रियल लाइफ ब्यूटी आइकन है बोलिवुड इंडस्टीज में अमरिता राव के एक रियल लाइफ इंस्पार्ड एक्टर्स के तोर पे पैचाना जाता है आपका लुक आपके लिए आपके व्यक्तिताओं को नहीं बदल सकता है लेकिन आपकी परसनल्टी निश्चित रूप से आपके लुक को बदल सकती है इस तरह की फिलोस्पी अमरिता को और भी महान बनाती है अमरिता राव हमेशा उर्जा से फुल्फिल रहती है वह चलते फिरती हमेशा एक्टिव रहती है उर्जा वह उच्छा से फुल्फिल अमरिता उससे पहले एक्शन ले लेती है अमरिता राव एक पेशेवर ट्रेंड क्लासिकल सिंगर है अपने सकूल के दिनों में उन्होंने एक कठिन तीन साल तक ट्रेनिंग प्राप्त की परणाम शुरूप आज हर कोई उनकी इसकाला का दिवाना है Secondly, उनके जीवन का एक ड्रीम रहा है कि वे ब्लैक और वाइट फिलम में परफॉर्म करें मगर सेमा बदल चुका है जो अब एक शिरफ ड्रीम ही रहेगा अमरिता बॉलिवोड इंडस्रीज की गर्ल नेच स्टार के रूप में भी जानी जाती है तो फ्रेंट इस वीडियो का इस तरह एंड हुआ एसी और भी इंटर्टेनिंग वीडियो देखने के लिए देखते रहे अच्छे दिन चैनल को हर उस रहसे के लिए जो आप जानना चाते हैं वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें इम चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू सो मच